दोस्तों पिछले साल तक SOSC के admission में बहुत लेट होता था जिसके कारणा बच्चों की पढ़ाई का बहुत नुक्सान होता था इसलिए parents और students बहुत परिशान और दुखी रहते थे क्योंकि SOSC का पहले form निकलते हैं फिर टेस्ट दो टेस्ट के बाद result आएगा result के बाद second round होगा second round के बाद कुछ में third round भी होता है इस दोरान जोए काफी लंबा time होता था फिर नाम आता था किसी को दूर स्कूल मिलिया नजदिक मिलिया फिर अपने स्कूल सेट करो फिर document verification कर तब जाकर के SOSC में admission हो पाता था और उसके बाद होती थी पढ़ाई इसलिए इस साल SOSC ने बहुत एक कमाल का काम किया है चाहिए 9 तो हो या 11 तो हो इस साल जो है आपके March यारे की एक April से पढ़ाई शुरू हो जाएगी सारा का सारा काम March में ही complete हो जाएगा आज की वीडि सब्सक्राइगा की टेस्ट कब होगा रिजल्ट कब आएगा और आपके admission का प्रक्रिया जो कब शुरू होगी तो भाई पूरी वीडियो को ध्यान से एंड तक देखें वीडियो को लाइक करने में कंजूस ही ना करें शेरिंग कर दो अपने दोस्तों को और अपनी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि इन फ्यूचर आपको सारी अपडेट लगातार शेर होती रहेगी मेरे बारे में जान लो मैं हूँ आपके साथ आसिसर यहां पर आप देखेंगे चो 2024 में कुछ चीजें जो बहुत इंपोर्टन है बहुत इंपोर्टन है वह आपको समझना ब विदाउट एनि रिलेक्सेशन यह बिना रिलेक्सेशन के क्या इस क्रेटिरिया है तो 31 मार्च तक 31 मार्च दो बजार 24 तक आप अपना इस काउंट करने इस काउंट करने में अगर आपको प्रोब्लम आई तो मुझे बता देना क्योंकि ऑनलाइन आप लाइब भी अपना इस काउंट कर सकते हैं नायंत में जो कम्प्लीट होना चाहिए 13 से 15 साल मुझे से कमनी होना चाहिए और 15 से ज्यादा नहीं पहला दूसरा है 11 के लिए 15 और 17 यानिकि 15 से पहले नहीं और 17 के बाद नहीं 15 और 17 के बीच में 11 में आपकी इस होनी चाहिए एक बच्चों का डाउट है कि इसमें कुछ रिलेक्शेशन भी मिलता है एस के अकॉर्डिंग है ना आपको जो है अपने क्राइटेरिया में थोड़ा सा रिलेक्शेशन भी मिलता है लेकिन एक चीज बच्चों का बहुत प्रोब्लम भी आय थी पिसले साल बहुत सारे बच आपका होना चाहिए पहली बात देखर एक धर देखो दिल्ली का होना चाहिए और भी नॉन क्रिमिलर कि उवीज़ा का बहुत फायदा मिलता है इस admission में सबसे ज़्यादा बच्चे के ही सेलेक्ट होते हैं और सबसे ज़्यादा डिस्क्वालिफाई भी होते हैं क्योंकि उनके पास certificate ही नहीं होता है तो अगर आपके पास दिल्ली का OVC है तो ही आप भरें पहली जी दूसरा है SC SC में अगर parents का है तो भी चलेगा certificate all India valid रहता है चाहिए किसी भी स्टेट के हैं आपका ऐसी का सर्टिफिकेट चलेगा अब बात करेंगे यहाँ पर तो कुछ बच्चों का कहना है कि सेलेक्शन कैसे होता कितने नंबर पर होता है तो आपको हाइस्ट मार्क्स लाने हैं क्योंकि हाइस्ट मार्क्स लाएंगे तो उसी के according आपको second round के लिए बुलाया जाएगा और उसी के according आपको third round भी होगा अगर आपका आप फोर्स वाला सपना है तो याइट अगर आपको चाहिए कि कितनी गई पिसले साल किस डोमेंट के कितनी कट अब गई तो आप मुझे प्यारा सा कमेंट कर दो कट आप के लिए आप मुझे यह कमेंट कर दें कि मैं आपके साथ का टॉप शेर करूं या ना करूं आगे देखते हैं तो एक जानल वाले बच्चों को लिया ही नहीं जा रहा है तो यह एक्क्विदी जो एडमिशन है ना वह इसी बेस पर होता है यहां पर मैं एक बार फिर से आपको जूम करके दिखायता हूं कि किस बेस पर एड्मिशन होता है तो यहां पर आप देखेंगे सबसे ज़्यादा बच्चे लिए जाते हैं OVC OVC के 27% Reservation है तो भाई अगर मान दीजिए सबसे ज़्यादा लिया जाएगा इसलिए अगर आपका OVC का सर्टिपिकेट है तो बहुत अच्छा है आप थोड़ी सी तैयारी करके आप किसी डोमेन में सेलेक्शन ले सकते हैं उसके बाद भाई साफ 15% सी वालों को लिया जाएगा सी वालों को साड़े साथ परसेंट और तीन परसेंट सी डेवलोई से यानिकी स्पेशल जो दिव्यांग बच्चे होते उनको लिया जाता है तो यार क्या घजब का मतलब यह कि सी सी ओवी सी वालों को ज्यादा लिया जाएगा सी डेवलो से वालों को बाकि अगर आप जन्रल है तो भाई आपको बहुत महिनत करनी पड़ेगी बहुत महिनत क्योंकि पिसले साल जन्रल वाले बच्चे बहुत रो रहे थे बहुत अच्छा पिपर होने के बावजूद भी उनका नहीं हो पाया तो आपको जो है अपनी तयारी आज से ही अच्छी कर लेनी है अगर आप जन्रल है बाग्या मुझे कमेंट सेक्टिर में जरूर बताएं कि आपकी कौन सी केटेगरी है और येस आप दिली के ओविसी है या नहीं है वो भी आप जरूर कमेंट में शेयर करें अब यहां पर आप देखेंगे क इंपॉर्टेंड इट पिछले साल क्या होता था कि जन्वरी एंड सॉरी दिसम्वर एंड में तो फॉर्म ही निकलते थे फॉर्म निकलने के बाद सारा काम डिले होता था लेकिन इससे बच्चों की पढ़ाई को बहुत नुकसान होता था इस तार इनों ने नवंबर में ही फॉर्म निकाल दिये और आपके बहुत जल्दी यहां पर आप देखेंगी तो कमेंस्मेंट आप आउनलाइन रिशेशन आप एफ्लिकेशन तो 23 नॉम्बर से शुरू हो गए थे उसके बाद क्लोज यारे की 22 दिसमबर तक तो भाई क्लोज भी हो जाएंगे 22 दिसमबर के बाद आप फॉर्म ही नहीं बर सकते और फिसरे साल तो 22-25 के करीब तो फॉर्म ही इन्होंने जल्दी कर दिये और भाई इस बार आपको आगे डेट नहीं बढ़ेगी इसलिए आप ध्यान से पहले ही भर दीजिए अगर आप फॉर्म नहीं भर पा रहे हैं आपको दिक्कत सब्सक्राइब की साथ नंबर डेसेफ्षन में फिर पर पर दिखेंगे लाश्ट लेट ओप एडिट करेक्शन अगर आपके फॉर्म में कुछ प्रॉबलम रहे गए वह कुछ दिक्क्कत आ रही हो यह आपने गर भर दिया हो तो आप 22 तारिक तक ही मैपना कर्एक्ट भी कर देखे तो डाउनलूड एडमिटर जो आपके एडमिट कार्ड होने विक जनवरी यानि कि आपको आप 15 जनवरी से पहले पहले तक आपके एडमिट कार्ड भी आ जाएंगे भाई मतलब सारा काम बड़ी टीजी से होगा इस साल और जो भी आपका एक्जाम वोगा आपका 16 पर गेसी मतलब जनवरी इंड तक आपके एक्जाम भी हो जाएंगे रही बात हो जेट कि तो चोनिक तो आने incentiv आने के बाद आपके राउड में और बिदर तक आपका आजाएगा उसके बाद आपको सेकंड राउंड का रहता है और आपको भाई फाइनल यान की मार्च 20 तारिक तक आपका डॉकमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा और 31 मार्च सब कुछ किलियर हो के एक अपरेल से आपकी पढ़ाई भी शुरू हो जाएगी जबकि पिछले साल यही पढ़ाई आपकी अगस्त और सितंबर तक भी शुरू नहीं हुई थी तो वाई क्लास 9 और 11 का सब कुछ पहले किलि सब्सक्राइब करने के बाद बाद आप वीडियो भी देख लेना जो आपके काम की हो तो यार शेरिंग कर दो इस वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब कर लो चैहिंग